अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बना रहे हैं मेमनी चटपटे खौसे। सबसे पहले मैं डालूँगी एक कप तेल। यहाँ मैंने एक किलो गोश्त लिया है। इसके लिए मैंने चार अदद प्याज ली है। तेल थोड़ा गर्म होने पे मैं इसमें प्याज ऐड कर दूँगी। प्याज हमारी ब्राउन होने वाली है, फिर मैं इसमें डालूँगी गोश्त। मैंने यहाँ एक किलो गोश्त लिया है, जिसकी छोटी छोटी बोटियाँ कर ली हैं खोसे के हिसाब से। प्याज लाइट ब्राउन हो गई है, अब मैं इसमें गोश्त ऐड कर दूँगी। गोश्त का पानी जब पूरा खुश्क हो जाएगा, फिर मैं इसमें मसाले और लहसुन अदरक ऐड करूँगी। गोश्त का पानी खुश्क हो चुका है। मैं इसमें डालूँगी दो टेबल स्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट। हाफ़ टी स्पून हल्दी डालूँगी। तीन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टेबल स्पून नमक। आप जायके और हिसाब से अपने नमक लीजिए। एक टेबल स्पून भर के मैं इसमें धनिया पाउडर डालूँगी। यहाँ मैं साबुत गरम मसाला नहीं डालूँगी, सिर्फ़ पिसा हुआ गरम मसाला ऐड करूँगी, वो भी एंड में। गोश्त और मसाले भुन चुके हैं। अब मैं टमाटर प्यूरी डालूँगी एक प्याली, जो तकरीबन टेबल स्पून स्पून के हिसाब से छः तो चम्मच होंगी। बस एक प्याली आप टमाटर प्यूरी डाल दें या चार टमाटर काट के डाल दें। अब मैं इसमें दो प्याली पानी डाल के हल्की आँच पे गोश्त गलने तक पकाऊँगी। टमाटर प्यूरी डाले हुए मुझे पाँच मिनट हुए हैं। हल्का सा इसे मैंने भून के इसमें अब मैं दो प्याली पानी की ऐड करूँगी या आप एक गिलास पानी डाल दें। गोश्त गलने तक पकाएँगे हम इसे।
जी बस अब मैं स्पेगेटी रेडी कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने दो पैकेट लिए हैं और इसके छोटे टुकड़े कर लिए हैं। हाँ मैंने पानी बॉईल करने के लिए रख दिया था। इसमें मैं तीन टेबल स्पून भर के नमक के डालूँगी और थोड़ा सा तेल डालेंगे हम इसमें पानी में। पानी को जोश आने पे मैं इसमें स्पेगेटी डाल दूँगी। जी बस स्पेगेटी हमारी बॉईल हो चुकी है, उसे मैंने ठंडे पानी में आधे घंटे के लिए भिगाने के लिए रख दी है। जी बस अब हम खोसे की कढ़ी बनाएँगे, जिसके लिए मैंने आधा किलो दही ली है, जिसमें एक चम्मच मैं लहसुन का पेस्ट डालूँगी और दो चम्मच भर के हरी मिर्च का पेस्ट डालूँगी। नमक यहाँ मैं हाफ़ टेबल स्पून डालूँगी और हल्दी भी हाफ़ टेबल स्पून डलेगी। चार टेबल स्पून भर के मैं इसमें बेसन डालूँगी। तीन। एक कप पानी डाला है मैंने इसमें। थोड़ा सा बैटर इसका पतला हो। अब मैं इसे बिगाड़ करूँगी। करी के लिए मैं चार टेबल स्पून तेल ऐड करूँगी। हाफ़ टेबल स्पून सफ़ेद ज़ीरा ऐड किया है मैंने इसमें। गोल साबुत मिर्च तीन चार दाने और कड़ी पत्ते, वो भी मैं ज़ीरे में ऐड करूँगी। मैंने दही और बेसन का जो बैटर बनाया है, वो इसमें डाल दूँगी। अब इसमें एक गिलास पानी में और ऐड करूँगी और इसे हल्की आँच पे तकरीबन हमें एक घंटे तक पकाना है। जी, गोश्त भुन भी चुका है और गल भी चुका है गोश्त। अब यहाँ मैं हाफ़ टी स्पून पिसा हुआ गरम मसाला ऐड करूँगी। इसे पाँच मिनट बस रखना है चूल्हे पे, फिर चूल्हा ऑफ़ कर दे आप। खोसे का सालन तैयार है।
कड़ी भी पूरी डन है, हो चुकी है। इसे भी तकरीबन मैंने हल्की आंच पे एक घंटे तक पकाया है। जी बस हमारे मेमनी स्पेशल खौसे तैयार हैं, चटपटे और मज़ेदार।
अगर आपको हमारी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।